अराम से ठायों, अराम से कुछ फील हो रहे हैं? वो पडोसाली संजना है ना? भाबी वो भाईया के कमरे में जवान हो रहे हैं जवान? दोस्तो जब से बैप सरीज का ट्रेंड चला है लोग मोबीज को भूलते जा रहे हैं इन बैप सरीज में हमें ओ सब देखने को मिलता है जो मोबीज में नहीं होता इन बैप सरीज में गाली गलोच और 18 पलस सीन तो दिल खोल कर पडोसा जाता है आज हम आपको ऐसी इंडियन बैप सरीज के बारे में बताएंगे जीने अगर आप हिंदी बैट सरीज का हैं तो कुछ गलत नहीं होगा मैडम जी इस ससरा सेक्स लिखने का चीज है का इतो किया जाता है अब इस उमुर में परधान जी का ट्वंटी ट्वंटी खेलेंगे बैट सरीज बेश्ट है क्राइम थिलर एंड मिस्टरी एक्टिविटी के ऊपर सरीज की कॉंसेप्ट की अगर हम बात करें तो सरीज की कॉंसेप्ट सुरू होती है चार दोस्तों से जो कि गोवा में खुटिया मनाने के लिए जाते हैं लेकिन वहाँ पर जाते ही वो एक मिस्टर iOS केस में उलज जाते हैं और इस मिस्टरियस केस से वो किस तरह से बाहर निकलते हैं यही दिखाने की कोसिस की जाएगी इस कम्प्लीट बैट सरुज में स्रीज की स्टोरी की अगर हम बात करें तो स्रीज की स्टोरी सुरू होती है एक ऐसे कपल से जो की एक दूसरे से प्यार तो करते हैं लेकिन प्यार का इजहार कर नहीं पाते हैं इसी बीच उनके बीच बहुत सारी गलत फायमिया भी होती हैं और वो सभी गलत फायमियों को ओक पॉइंट टू की, नमबर तीन, सिकारी सीजन टू, बैक स्रीज बेश्ट है, क्राइम थिलर एंड एक्शन एक्टिविटी के ऊपर, बैक स्रीज की स्टोडी स्टूर होती है तीन दोस्तों से, जो कि अच्छे बोरे हर वक्त एक साथ रहते हैं, यानि कि ओ क्राइम भी करते है तो एक साथ करते है और अच्छे काम भी करते हैं तो एक साथ करते है, लेकिन लास्टक इन तीनों दोस्तों का क्या अंजाम होता है, ये जानने के लिए आपको इस सिरीज को एक बार जरूर देखना चाहिए, सिरीज को चाहेतों आप देख सकें चौपाल आरजिनल पर, और इसे IMDB rating देती है 10 में से 7.4 की